राधे राधे लकडी का कटोरा नैतिक मोले पर हिंदी की कहानी एक व्रद्ध विक्ति अपने बहु बेटे के यहां सहर रहने गया उम्र के इस पड़ाव पर वात्यंत कमजोर हो चुका था उसके हाथ कापते थे और दिखाई भी कम देता था वो एक छोटे से घर में रहते थे पूरा परिवार और उसके चार वर्षे पोता एक साथ दिनर टेबल पर खाना खाते थे लेकिन व्रद्ध के कारण उस व्यक्ति को खाने में बड़ी दिक्कत होती थी कभी मटर के दाने उसकी चमच से निगल कर फर्ष पर बिखर जाते तो कभी हाथ से दूद छलक कर मेंज पोस पर गिर जाता बहु बेटे एक दो दिन में ये सब सहन करते रहते पर अब उन्हें अपने माता पिता की इस काम से चिड़ होने लगी हमें इनका कुछ करना पड़ेगा लड़के ने कहा बहु ने भी हाँ में हाँ मिलाई और बोली आखिर कब तक हम इनकी वज़े से अपने खाने का मज़ा किरकिरा करते रहेंगे और हम इस तरह चीजों का नुकसान होते हुए भी नहीं देख सकते अगले दिन जब खाने का वक्त हुआ तो बेटे ने एक पुरानी मेज को कमरे के कोने में लगा दिया अब बड़े बूढे माता पिता को वहीं अकेले बैटकर अपना भोजन करना था यहां तक कि उनके खाने के बरतनों की जगह एक लकड़ी का कटोरा दे दिया गया था ताकि अब और बरतन ना तूट फूट सके बाकी लोग पहले की ही तरह आराम से बैटकर खाने और खाते और जब कभी कभार उस बुजर्ग की तरफ देखते तो उनकी आखों में आशु दिखाए देते या देख कर भी बहु बेटे का मन नहीं पिखलता वो उनकी छोटी से छोटी गलती पर धेरो बाते सुना देते वहाँ बैठा बालक भी या सब बड़े ध्यान से देखता रहता और अपने में मस्त रहता एक रात खाने से पहले उस छोटे बालक को उसके माता पिता ने जमीन पर बैठ कर कुछ करते हुए देखा तुम क्या बना रहे हो पिता ने पूछा बच्चे ने मासूमियत के साथ उत्तर दिया अरे मैं तो आप लोगों के लिए एक लकड़ी का कटोरा बना रहा हूँ ताकि जब मैं बड़ा हो जाऊं तो आप लोग इसमें खा सके और वापुना अपने काम में लग गया पर इस बात का उसके माता पिता पर बहुत गहरा असर हुआ एक भी सब नहीं निकला और आखों से आसू बहने लगे वो दोनों बिना बोले ही समझ चुके थे कि अब उन्हें क्या कहना है उस रात वो अपने बुड़े माता पिता को वापस डिनर टेबल पर ले आए और फिर कभी उनके साथ अबद्र व्योहार नहीं किया दोस्तों हम अक्सर अपने बच्चोक से झाले